हेलो एब्रिवन आपका इस चैनल पर स्वागत है और आज हम Only Just Married का Part 2 सुनने वाले हैं तो चलो शुरू करते हैं अकिहा सोचती है वो कौन है जिसको शू इतना पसंद करता है तो वो अपने curiosity को रोगती नहीं है और शू से पूछ लेती है शू से कहता है मैंने तुम्हें कहा ताना हम एक दूसरे के private life में interfere नहीं करेंगे तो तुम कर क्यों रही हो अकिहा को उसके बाते सुनके गुस्सा आने लगता है चानी से पहले शू अकिहा को अपने miniatures को front door के deck से हटाने के लिए कहता है अकिहा कहती है कि मेरा miniature का collection है तुम्हें नहीं लगता है यह हमारी घर की शूबा को बढ़ा रहा है इसका शू पलट जबाब देता है तो कहता है अगर पार्क पे कोई डोग आकर पू कर दे और उसका owner से साफ करने से मना कर देंगे क्याकर कि पू इस पार्क के शूबा को बढ़ा रहा है क्या तुम्हें लगता है कि यह सही होगा अकिहा शूब को अपने miniature को पू से ना compare करने के लिए कहती है लेकिन शूबस की ज़्यादा सुनता नहीं है और उसे आकरी बर वोन करके चला जाता है इसके बाद अकिहा आफिस से ली जाती है बोस अकिहा को संदे के दिन भी काम दे देता है इस पर कली कहते है तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हें अपने husband के साथ थोड़ा समय बिताना चाहिए अकिहा कहती है मेरा हस्पिन भी काम में बहुत बिजी रहता है तो कोई फरक नहीं पड़ता तूसरा के लिए कहता है आच्छा डिवोर्च का सबसे बड़ा कारण है रिलेशनशिप को टाइम ना देना इस पर अकिहा का बॉस कहता है इससे फरक नहीं पड़ता अगर तुम डिवोर्च भी ले लो इंपॉर्टन बात ये है कि तुम्हें एक दूसरे के इज़त करनी चाहिए अकिहा कहती है ये सब नॉर्मल कपल के लिए होता होगा हमारा तो केस ही डिफरिंट है वो घर चली जाती है घर जाकर वो देखती है कि उसके मिनियर्चर स्टेबल पर नहीं रखी है जिससे अकिहा को गुसा आने लगता है और वो शू पर चिलाने लगती है शू अकिहा को इशारों से चुप कर आता है क्योंकि घर पर बड़ा भाई आया होता है दोनों को यो लड़ता देखकर वो हसते लगता है बिग ब्रदर शू से पूछता है क्या वो संड़े को फूट स्टोर पर आकर मदद कर सकता है लेकिन शू संड़े के लिए मना कर देता है वो कहता है मैं सिर्फ सेटर्डे को फ्री हूँ तो तुम देख लो ये सुनकर बिग ब्रदर अकीहा को पूछता है क्या तिम स्टोर पर हैप करना पसंद करोगी अकीहा उसे मना करने ही लगती है तब ही बिग ब्रदर कहता है मैं तुमें इसके लिए पे भी करूँगा पैसे के बारे में सुनते ही वो हां कर देती है क्योंकि इस समय उसका सबसे बड़ा मूटीफ है कि शू को चल से जस पैसे वापिस करके यहां से भागना शू उसको रोकने की कोशिश भी करता है लेकिन वो उसकी सुनती नहीं है अगले दिन अकिहा शू से यू ही बात करना शुरू कर देती है वो उसे बताती है कि कमपनी में मुझे बड़ा प्रोजेक्ट मिला है वो कहता है तो इसमें मैं क्या कर सकता हूँ अकिहा ये सुनकर भी चुपने ही होती है और कहती है आज मैं बहुत खुश हूँ इसके पाद अकिहा कहती है तो मेरी बाते तो सुन रहे होना शू मना कर देता है लेकिन वो सच्ची में उसकी बाते सुन रहा होता है शू अकिहा के लिए कुछ कोशन और उसके आंसर देया करता है और अकिहा को दे देता है कहता है जब मेरी फैमली तुमसे कोशन पूछे तो तुम यही आंसल बोला जो मैंने तुमें लिख के दी है अकिहा कहती है इसके कोई जुरत नहीं है मैं खुद ही समझाल लूँगी शू कहता है मुझे तुम पर भरूसा नहीं है इसलिए जैसा इस फैल में लिखा है तुम वैसे वैसे ही बोला अकिहा बिग ब्रदर की शॉप पर चली जाती है मदद करने के लिए वहाँ पर वो ब्रदर की वाइफ से मिलती है जिसका नम मिहारू है मिहारू को देखकर तो अकिहा की आगे खुली की खुली रह जाती है क्योंकि वह बहुत कुप्चुरत होती है अकिहा काफी अच्छी तरीके से शॉप का ध्यान रख रही होती है मिहारू अकिहा की मदद के लिए उसे थाइंक्यों भी कहती है तब ही अकिहा उसे बताती है कि मेरी क्राइनमा की भी एक छोटा सा रेस्टरॉन है और वो काम्स बहुत अच्छे बनाती है तो तुम कभी हमारी शॉप पे आना मिहारू कहती है अगर मुझे समय मिला तो मैं जरूर आऊंगी इसके पर मिहारू को याद आता है कि शॉप को तो काम्स बिल्कुल भी पसंद नहीं है अकिहा खुद को मुझे में डाल लेती है इससे पहले वो कुछ कहती मिहारू कहती है लगता है शॉप कर टेस्ट बदल गया है शादी के बाद अकिया कहती है हाँ हाँ यही बात है तब इस शौप में वो लड़की आती है जिसने शूपर पानी फैक कर उसे रिजेक किया था वो मिहारू और अकिया की बाते सुन लेती है मिहारू के जाने के बात वो अकिया से कहती है हाँ फेक मेरेज अकिया ये सुनकर डर जाती है और उसे बात करने कले बाहर ले जाती है वो रड़की कहती है मुझे तो विश्वाश ही नहीं होता है कि तुमने शू से शादी करी है शू काफी सादा अजीव है एक बारी मैंने उसे पूछा कि वो कौन है जिसे वो इतना प्यार करता है तब शू ने मुझे सिर्फ इतना ही बताया कि उसके स्माइल सनफ्लावर की तरह है मुझे तो समझ नहीं आता कि तुम ऐसे इंसान की साथ कैसे रह सकती हो जो सिर्फ शादी स्टेटस के लिए करना चाता है अकिया कहती है मुझे भी समझ नहीं आती उसकी स्टेटस वाधी बात दो अकिया वापिस काम पर चली जाती है इस बार उसको किचन में वेजेटेबल कट करने के लिए कहा जाता है लेकिन उन्हें पता नहीं होता कि अकीहा को वेजटेबल काटनी नहीं आती है तो उसे काप में काफी ज़्यादा प्राबलम होती है पिक ब्रदर शॉपिंग के लिए चला जाता है चादे समय वो एक लिस्ट को गिरा देता है जिसे अकीहा उठा लेती है अकीहा इस बारे में मिहारू को बताती है मिहारू बताती है कि हम यह समान कर खाने बनाने में चाहिए इससे पहले मिहारू समान ओर्डर करती उसे कॉल आ जाती है तो वो बात करने के लिए चले जाती है तो अकीहा खुद से सोचती है क्यों ना मैं उनके मदद करू तो वो खुद ही समान को ओर्डर कर देती है रात को शू अपने भाई के घर आता है डिनर में मिहारू ने काम्स बनाए होते है डिनर को देख कर तो शू का मुझ बन जाता है तब मिहारू कहती है मुझे अकीहा ने बताए कि तुम्हें काम सब पसंद है इसलहीं मैंने ये बनाए है शू कुछ कहने ही बाता और चुपचब उनको खाने लगता है इसके बाद मिहारू ने बताती है कि शू और वो साथ ही स्कूल में पढ़े है ये सुनकर तो अकीहा काफी ज़दा चौट जाती है ये बताने के बाद मिहारू उनसे कुछ कोशन पूछने लग जाती है मिहारू शू से पूछती है तो मैं अकीहा के बारे में क्या बाते पसंद है इस पर शू कहता है वो मेरे लिए मूची खरीद के लाती है मुझे ये बार पसंद है उसका अंसर सुनकर अकीहा को ऐसा लगता है कि शू ने उसे धोका दिया है वो ऐसा इसले क्योंकि शू ने फाइल में लिखा था कि उसे अकीहा की कुकिंग स्किल पसंद है लेकिन यहाँ पर तो वो कुछ होरी बोर रहा है अब अकीहा भी ऐसा ही करती है वो मिहारू के पूशने पर कहती है मुझे इसका बच्चों के तरह बिहेव करना इसका आफिस से आते ही मेरे गाल पर किस करना और अगर मैं लेट हो जाँ घर के ले तो मुझे बार बार फोन करके तंग करना मुझे ये बहुत पसंद है ये सब सुनकर शू की फैमिली को तो काफी अच्छा लगता है लेकिन शू को इंबरेसिंग फिल होने लगता है तो वो डीनर टेबल से उठकर चला जाता है अकीहा शू से माफी मांगती है और कहती है ये सब तुमारे कारण ही हुआ है अकर तुम पहले स्क्रिप्चर नहीं करते तो मैं भी नहीं करती लेकिन शू इस पर कुछ कहता नहीं है और दोनों सोने के लिए चले जाते है जैसे ही वो कमरे में घुसते है को देखते हैं कि दोनों का बैट एक दूसरे से चिपका हुआ है तो शू कहता है मैं तुम्हारे पैरलर सो जाता हूँ अकिहा भी इसके बाद से राजी होती है अकिहा शू को कहती है अज पहली बर मैंने फैमली के साथ डिनर किया क्योंकि मेरी फैमली हमेशा ही ओवर सीज रह जरू कर देती है जिससे शू को काफी अनकमफरडिबल फील होने लगता है तो वो कहता है कि मैं पानी पीने के लिए जा रहा हूँ शू पानी लेही रहा होता है कि वहाँ पर मिहारू आ जाती है तो नों बैट कर बात करने लगते है अकिहा सोसती है यह अब तक आया क्यों नहीं उसका वेयर करती है लेकिन फिर अपने काम से मतलब रखकर वापे सो भी जाती है मिहारु को कहती है तुम बहुती लग्की हो जो तुमें अकीहा जैसे अच्छी लड़की मिली है इसके बाद वोसे कहती है ऐसे तुमने मुझे कभी उससे मिलवाया क्यों नहीं शू मिहा बारू कहती है मुझे काफी अच्छी फिलिंग आ रही है मुझे लगता है तुम अकीहा के साथ काफी खुश रहोगे ये मेरे six cents है वो कहती है तुम्हें मेरे six cents पर भरोसा है ना शुक हैता है ये six cents नहीं पकवास है नेक्स्ट दोनों शॉप पर help कर रहे होते हैं तब अकीहा उसे बताती है कि उनकी cat की तब बित कुछ ठीक नहीं लग रही है लेकिन शूज की बात पर ध्यान नहीं दे पाता क्योंकि वो कहीं और ही खोया होता है ब्रिक ब्रदर को अकीहा के द्वारा किया हुआ ओर्डर मिलता है ब्रदर कहता है ये समान तो बहुत जाबा है ये किस ने ओर्डर किया था मिहारू कहती है मेरे ओर्डर करने से पहले ही किसी और ने कर दिया था मुझे लगा वो ओर्डर तुमने किया है इसलिए मैंने कंफर्म नहीं किया अकीहा कनफ्यूजन को क्लियर करती है और उन्हें बताती है कि इस इंक्रीडियंट को मैंने ही ओर्डर क अकीहा को कुछ कहते नहीं है वो कहते है हम कोई लग कोई तरी कर निकाल लेंगे इस मीट को यूज करने का शू कहता है और वो अब कैसे करोगे इस पर उसका भाई कुछ कहने ही पाता अकीहा को इस गलती से बहुत बुरा लगता है और वो दुबारा मदद के लिए जाती है लेकिन शू उसे मना कर देता है और कैट को डॉक्टर को दिखाने के लबीज देता है शू गुस्ते में अकीहा को कहता है मुझसे गलती होकी तुम से शादी करके अकीहा को शू की बात एक काफी सादा चुपती है इसके बाद वो वेटेरिन के पास सनी जाती है वेटेरिन वोही स्मार्ट गाय होता है वो कहता है यह क्या तुमारी है क्या अकीहा कहती है नहीं यह मेरे हस्बिन की है यह सुनकर वो रड़का थोला चाग जाता है अकीहा काफी सादा दुखी होती है तो उसके सापने अपने दिल की बात रखने लग जाती है वो कहती है आज कल मेरे और मेरे हस्बिन के बीज में कुछ ठीक नहीं चाल रहा है मुझे लगता है कि मैं उसे छोड़ने वाली हूँ इस पर वो कहता है अगर तुम उसके साथ खुश नहीं हो तो तुम उसे डिवोर्स फायल क्यों नहीं कर देती हो उसके बात सुनकर अखिया डिसाइड करती है कि वो लोन लेकर शोड़न को पैसे वापिस कर देगी और उसे छुटकारा पालेगी लेकिन घर जाने के बाद उसका मन बदल जाता है वो देखती है कि उसके मिनियेचर टॉइस वापिस टेबल पर रखके हुए है उनको वापिस टेबल पर रखा देखकर उसे काफी साधा अच्छा रखता है तब ही उसके फोन पर नोटिफिकेशन आती है कि शुटके भाई की शॉप पर बर्गर की सेल है अकिहा उनकी मदद करने का फिर से सोचती है वो अपने डिजाइन नॉलेज को यूज करके बर्गर पोस्टर बनाती है और उन पैंपलेट्स के दुवारा शॉप को एड़टाइस करने के लिए जाती है शुट उसको येर करते हुए देख लेता है और अपने बुरे बीहेवियर के बारे में सोचते है वो देखता है कि किसी परसन ने उसका पैंपलेट को डस्पिन में डाल दिया है तो वो उसे डस्पिन से निकाल कर अकिहा के पास उसकी मदद करने के लिए चाता है अकिहा उसकी मदद पागर काफी खुश होती है बर्गर की से लच्छी होने के कारण अकिहा शुट के साथ सरिप्रेट करने का सोचती है वो शुट को टीनर के लिए इन्वाइट करती है लेकिन शुट टीनर करने से मना कर देता है क्योंकि वो बहुत ज़़ा ठका होता है जाने से पहले वो अकिहा को कहता है मुझे खुशी हा कि मैंने तुम से शादी करी ये बोलते ही वो फट से अपने कमरे में भाग जाता है शुट की बाते सुनके अकिहा को काफी अच्छा लगता है अकिहा अगले दिन उसी स्मार्ट गायस से मिलती है और इसे अपने सारी कॉंट्रेक्ट मेरेज वाली कहानी बता देती है लेकिन वो कहती है ये स्टोरी मेरे दोस्त की है स्मार्ट बोई उसके बात सुनकर कहता है लगता है तुम्हारी फ्रेंड अपने फेक हस्पेंड को प्यार करने लगी है अकीहा खुछ से कहती है ऐसा नहीं हो सकता मैं उसको प्यार नहीं कर सकती हूँ तब ही उसको नोटिफिकेशन आती है उसमें वो देखती है कि मिहारू ने बर्गर के साथ अपने फोटो डाली है और बैक्ग्राउंड में सनफ्लावर्स है उस फोटो को देखकर अकीहा को समझ आ जाता है कि शूच इसको पसंद करता है वो और कोई नहीं बलकि मिहारू है और इसे के साथ हमारे पार्ट टू की एंडिंग होती है देखने के लिए बने रहे थैंक्यू फॉर वाचिंग